हेलो दोस्तों, जय शिव शंभू। तो गाइस आप सभी का स्वागत है हमारे फ्री stock market course के LECTURE:5 में। तो गाइस इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, आज का जो हमारा फिफ्थ LECTURE है वो है moving average के बेसिस पे। तो गाइस इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे moving average indicator strategy, ठीक है। तो moving average को हम कैसे अपने ट्रेडिंग में इंक्लूड कर सकते हैं इन्वेस्टिंग एंड ट्रेडिंग के लिए, ये आज हम इस LECTURE में देखने वाले हैं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइस इसमें हमारे कुछ टॉपिक है, हम क्या-क्या देखने वाले हैं इस LECTURE के अंदर। तो what is moving average, type of moving average, it is lagging और leading indicator, entry and exit strategy, ignore wrong signals, ठीक है। तो गाइस ये रॉन्ग सिग्नल भी देता है, तो इसको कैसे इग्नोर करना है, और what is moving average cross over guys. तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है moving average का, इसको भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। तो गाइस ऐसा ग्राफ आप सभी ने अपने स्कूल टाइमिंग में देखा होगा, उस पर वर्क भी किया होगा। तो दोस्तों बेसिकली क्या होता था, एक ज़ीरो पॉइंट होता था, ठीक है, एक ज़ीरो पॉइंट होता था, वहाँ से हम कुछ पॉइंट्स लगाते थे। जैसे यहाँ पे एक पॉइंट लगा दिया, फिर यहाँ एक पॉइंट लगा दिया, फिर यहाँ एक पॉइंट लगा दिया, फिर यहाँ एक पॉइंट लगा दिया। उसके बाद हम क्या करते थे, इन सभी पॉइंट को कनेक्ट करते हुए ऐसे चले जाते थे, ठीक है। तो बेसिकली गाइस moving average हमारे चार्ट में यही करता है। तो कैंडल की क्लोजिंग के बेसिस पे गाइस ये एक पॉइंट्स लेता है, ठीक है। आपका जो भी टाइम फ्रेम है, आप जिस भी टाइम फ्रेम में है उसके अकॉर्डिंग गाइस ये वर्क करेगा। अगर आप डेली टाइम फ्रेम में, ठीक है, अगर आप डेली टाइम फ्रेम है तो डेली कैंडल की क्लोजिंग के बेसिस पे गाइस एक पॉइंट लेगा और उन सबको ये कनेक्ट करता हुआ चलता है। तो हमें एक लाइन मिलती है गाइस इसके बेसिस पे, ठीक है। और ऐसे ही अगर जो हमारे डेली क्लोजिंग है वो नीचे की तरफ जा रही है, ठीक है, अगर वो नीचे की तरफ जा रही है दोस्तों, तो ये ऐसी लाइन बनाता हुआ चलता है, ठीक है, ये ऐसे करके लाइन बनाता हुआ नीचे की तरफ चलेगा। तो बेसिकली अगर गाइस PRICEACTION इसके ऊपर क्लोज होता है, ठीक है, कॉन्टीन्यूसली इसके ऊपर चल रहा है, तो हम मान के चलते हैं कि मार्केट बुलिश की तरफ है, ठीक है, अपसाइड का हमें ट्रेड मिल सकता है या फिर बुलिश ट्रेंड चल रहा है। और PRICEACTION गाइस अगर इसके नीचे क्लोजिंग देता है, ठीक है, इसके नीचे चल रहा होता है PRICEACTION, तो हम मान के चलते हैं कि मार्केट बेयरिश की तरफ चल रहा है, बेयरिश ट्रेंड है या फिर बेयरिश ट्रेड चल रहा है, ठीक है। तो बेसिकली सब हमें इतना ही समझना है कि moving average गाइस आपको एक पॉइंट टू पॉइंट एक लाइन देता है, ठीक है, उसके ऊपर अगर मार्केट है तो बुलिश की तरफ मार्केट चल रहा है या फिर बुलिश ट्रेड चल रहा है, ठीक है। और अगर PRICEACTION इस moving average के नीचे है तो हम मान के चलते हैं कि मार्केट डाउन ट्रेंड में है या फिर डाउन साइड का ट्रेड चल रहा है, ठीक है। तो ओवरऑल गाइस ये है moving average. Okay, we hope आपको समझ आया होगा। अभी आ, आगे बढ़ेंगे दोस्तों, तो इसमें हम देखेंगे ये सेंसेक्स का चार्ट है, ठीक है। तो गाइस अगर आप यहाँ पे ब्लू वाली लाइन देखेंगे तो ये है हमारा moving average, ठीक है, ये देखिए, तो प्राइस बेसिकली गाइस इसके ऊपर है तो मार्केट ऊपर चल रहा है देखिए यहाँ पे। और यहाँ पे प्राइस अगर आप देखेंगे तो प्राइस इस मूविंग एवरेज के नीचे है, ठीक है, नीचे चल रहा है सब, ये नीचे कैंडल सारी नीचे है, तो यहाँ पर क्या था, डाउन ट्रेंड था, और ये क्या है, अप ट्रेंड है, ठीक है। तो ऐसा कुछ moving average दिखता है। ओके, आगे बढ़ेंगे दोस्तों यहाँ पे हम और बात करेंगे, तो ये सब लिखा है जो भी हमने आपको समझाया वही सब लिखा है। इसमें एक बेसिकली एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि हम डिस्कस करने वाले हैं। It is lagging indicator because it is based on price action, ठीक है, प्राइस पे डिपेंड करता है पास्ट का। तो गाइस मान लीजिए यहाँ पे अगर प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है, तो पहले PRICEACTION बनेगा, ठीक है, पहले PRICEACTION बनेगा, उसके साथ साथ गाइस पीछे पीछे ये चलेगा, ओके। और मान लीजिए यहाँ से मार्केट रिवर्स हो गया तो ये फिर इसके नीचे नीचे यहाँ से आ जाएगा, ठीक है, इसके पीछे पीछे चलेगा, मतलब पहले प्राइस बनेगा उसके बाद गाइस इसके पीछे पीछे ये ऐसे चलता रहेगा, ठीक है। तो एक लैगिंग इंडिकेटर होता है, PRICEACTION के पीछे पीछे चलता है। जैसे ही कैंडल क्लोज होगी तो ये यहाँ आ जाएगा, यहाँ कैंडल क्लोज होगी तो यहाँ आ जाएगा, मतलब कैंडल के क्लोजिंग के बेसिस पे गाइस ये अपनी रीडिंग लेता है और पीछे पीछे चलता रहता है। तो बेसिकली एक ये लैगिंग इंडिकेटर है, ठीक है। ऑलमोस्ट गाइस जितने भी इंडिकेटर होते हैं सब प्राइस के बेस पे ही डिपेंड करते हैं, ठीक है। प्राइस पहले बनता है, PRICEACTION पहले बनता है, उसके बाद ही आगे की तरफ चलते हैं, मतलब प्राइस को फॉलो करते हैं, ठीक है। तो moving average भी गाइस अपना moving average जो इंडिकेटर है ये दोस्तों यहाँ पे क्या है, एक लैगिंग इंडिकेटर है, ठीक है। moving average एक लैगिंग इंडिकेटर है, ओके गाइस। और a rising moving average indicates that the security is in an up trend. तो बेसिकली इसका मतलब ये है दोस्तों कि अगर इंडिकेटर राइज हो रहा है, ठीक है, ऊपर की तरफ चल रहा है, तो इसका मतलब हम मान के चलते हैं कि जो भी स्टॉक है वो अप ट्रेंड में है। अभी हमने ये बात कर ली है। The security is considered to be in down trend if price close below M A moving average. तो गाइस इसका मतलब ये है कि अगर किसी भी सिक्योरिटी को हम डाउन ट्रेंड में मान के चलते हैं कि वो डाउन ट्रेंड में चल रही है, अगर उसका प्राइस ये जो हमारी ई एम है इसके नीचे क्लोजिंग दे रहा है, तो इसका मतलब ये है, ठीक है। And it is based on closing price of candle. तो ये क्या है, बेसिकली कैंडल की जो क्लोजिंग होती है, ठीक है, उसके बेस पे गाइस इसमें कैलकुलेशन चलती है। तो ये हमारा हो गया moving average के कुछ बेसिक पॉइंट्स जो आपको समझना ज़रूरी थे। इसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है टाइप ऑफ moving average. तो moving average के टाइप कितने होते हैं, तो दोस्तों इसके दो टाइप होते हैं, ठीक है। एक ये है simple moving average, इसको हम SMA बोलते हैं, ठीक है, और एक होता है exponential moving average जिसको हम EMA बोलते हैं, ठीक है। तो we hope guys आपने इन दोनों के बारे में सुना होगा। आज के इस LECTURE में गाइस हम SMA के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं और EMA का डिस्कशन गाइस हम नेक्स्ट LECTURE में करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे गाइस यहाँ पे हम, और इसके बाद दोस्तों हम देखेंगे simple moving average. तो सबसे पहले समझने का कोशिश करते हैं कि यहाँ पर simple moving average होता कैसे है और ये कैसे वर्क करता है, ठीक है। तो दोस्तों बेसिकली simple moving average क्या होता है, तो आपको एक बहुत ही सिंपल तरीके से समझाने का कोशिश करते हैं। ये इसका मैथमेटिकल फॉर्मूला है दोस्तों। तो value of n number of days, ठीक है। तो यहाँ पे हमें जितने भी डेज़ का, ठीक है, जैसे पाँच दिन का, ठीक है, तो फाइव डेज़ हो गया, या फिर टेन डेज़ का तो टेन डेज़ हो गया। तो गाइस अगर हम पाँच दिन का simple moving average निकालना चाहते हैं तो वो कैसे निकालेंगे, value of n number of days divided by n number of time period, ठीक है। तो ये क्या है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो फाइव डेज़ का moving average हम मान के चलते हैं दोस्तों, पहले दिन की जो हमारे पास यहाँ पर एवरेज आ रहा है moving average, वो आया है हमारे पास, सपोज कर लेते हैं पाँच आया है, ठीक है। सेकेंड डे आया है फिफ्टीन, फिर उसके बाद नेक्स्ट डे फिर मे बी टेन आ गया, ठीक है। उसके बाद next day guys may be twenty आ गया और फिर यहाँ पे फाइव आ गया। मान लेते हैं ऐसा कुछ पाँच दिन का हमारे पास कैंडल क्लोजिंग की रीडिंग है, ठीक है, ये पाँच दिन की, ओके। तो यहाँ पे हमें ऐसे फिल करना है। अगर यहाँ पे दस दिन होते तो हम दस दिन की रीडिंग लिख लेते। डिवाइडेड बाय गाइस इसको काउंट करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव, कितनी रीडिंग है, फाइव रीडिंग है, अपॉन फाइव, ठीक है। तो इसको अब कैलकुलेट करेंगे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी, एंड यहाँ पर हो गया ये थर्टी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी और फिफ्टी फाइव। तो गाइस फिफ्टी फाइव डिवाइडेड बाय फाइव तो is equal to eleven. तो simple moving average की वैल्यू क्या आ गई हमारी, इलेवन। तो ऐसे हम simple moving average को कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली आपको समझना है दोस्तों कैसे काम करता है, तो इसलिए इस फॉर्मूले को आपको बताया गया है कि बेसिकली moving average काम कैसे करता है। तो गाइस जो हमारे पिछले पास्ट डेज की अगर हमको टेन डेज़ का एनालिसिस करना है, ठीक है, moving average चाहिए तो हम टेन डेज़ लिखेंगे, ठीक है, या फिर ट्वेंटी डेज़ का चाहिए तो ट्वेंटी डेज़ लिखेंगे। आपने देखा होगा अक्सर गाइस हम बात करते हैं फिफ्टी ई एम ए का सपोर्ट आ रहा है, तो उसमें फिफ्टी क्या होता है, फिफ्टी डेज़ होते हैं, ठीक है। तो आपको ये समझ आ गया होगा। We hope guys जब भी हम बात करेंगे moving average तो उसके आगे गाइस आपने लिखा दिखा होगा नाइन, अभी हम दिखाएंगे आपको, ठीक है, या फिर आपने थर्टीन लिखा होगा। तो इन सब नंबर्स का मतलब होता है दोस्तों डेज, ठीक है, यहाँ पे डेज की बात चल रही है, ओके। तो जितने भी दिन का simple moving average में हमें जितने भी दिन का गाइस एवरेज निकालना है उतने दिन का जो भी कैंडल की क्लोजिंग है उसको हम प्लस कर लेंगे, ठीक है, और डिवाइडेड बाय जितने दिन का निकालना है, सपोज टेन डेज का निकालना है, टेन से डिवाइड कर देंगे। तो ऐसे करके गाइस ये वर्क करता है, ठीक है, पास की रीडिंग के अकॉर्डिंग। तो ये simple moving average है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, तो इसको हम एंट्री एंड एग्जिट के लिए कैसे यूज़ कर सकते हैं।
तो guys you can enter in the upside trade when price close above moving average and exit from the trade when price close below moving average. तो गाइस बेसिकली अगर मार्केट, ठीक है, जैसे अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो moving average लगा रखा है, आप यहाँ देखिएगा इस यहाँ पे नाइन moving average लगा हुआ है, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए। और यहाँ पे क्या है, बजाज फिनसर्व का चार्ट है वन डे के टाइम फ्रेम पे, ठीक है। तो गाइस अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आप देखिए यहाँ पे नाइन moving average हमने लगाया हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये कैंडल इसके ऊपर क्लोजिंग दी है, ठीक है, इसके ऊपर क्या दिया है इसने, क्लोजिंग दी है यहाँ पे। तो बेसिकली यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद गाइस चलते रहेंगे हम कॉन्टीन्यूसली जब तक इस moving average के नीचे क्लोजिंग नहीं आती। तो यहाँ पर देखिए क्लोजिंग कहाँ आई है, इस कैंडल पे क्लोजिंग आई है। तो ऑलमोस्ट अगर हम एंट्री देखें तो 575 पे हमने एंटर किया और क्लोजिंग किया है गाइस ऑलमोस्ट 885, ठीक है। तो ऑलमोस्ट गाइस हमने यहाँ पे कितने पॉइंट अर्न किए हैं, 310 पॉइंट्स यहाँ पे अर्न कर लिए, ठीक है। तो ऐसे करके आप इसमें ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, ठीक है, या फिर अपने लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है गाइस। तो ऐसे करके हमारा simple moving average वर्क करता है। तो अगर हमें बुलिश की एंट्री चाहिए तो PRICEACTION गाइस ऊपर क्लोज होना चाहिए, इस ई एम ए के ऊपर PRICEACTION क्लोज होना चाहिए, और एग्जिट के लिए गाइस कैंडल इसके नीचे क्लोज होनी चाहिए, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। तो ये गाइस हमारी हो गई एंट्री एग्जिट अप ट्रेंड के लिए। ऐसे ही दोस्तों अगर हमें डाउन ट्रेंड में एंट्री चाहिए, ठीक है, तो इसमें हम कैसे कर सकते हैं, देखिए मार्केट जब कैंडल जब क्लोजिंग देगी, ओके, तो आप देखेंगे यहाँ पे कैंडल क्लोज हुई है इसके नीचे, तो ये हो गया हमारा एंट्री पॉइंट। अब आप यहाँ पे देखिए गाइस कहीं पर भी इस moving average के ऊपर कैंडल क्लोज नहीं हुई ग्रीन, यहाँ पर हुई है ग्रीन कैंडल क्लोजिंग, तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, एग्जिट कर देंगे, ठीक है। ये भी गाइस डेली टाइम फ्रेम में ही है, तो आप ऐसे करके इसमें डाउन साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे प्राइस की वैल्यू तो 960 और आपने एग्जिट कहाँ पे करा है, ऑलमोस्ट 531, ठीक है। तो गाइस कितने पॉइंट हो गए यहाँ पर, जल्दी से फटाफट पॉज करके वीडियो और बता दो कमेंट बॉक्स में कितने पॉइंट्स हो गए। तो दोस्तों ऑलमोस्ट पॉइंट्स हो गए 429, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक हमने 429 पॉइंट्स अर्न कर लिए, ठीक है गाइस। तो ऐसे करके आप इसमें ट्रेडिंग कर सकते हैं या फिर अपना इंटरडेट का ट्रेड भी कर सकते हैं, ओके। आगे बढ़ेंगे दोस्तों और बात करेंगे यहाँ पर रॉन्ग सिग्नल। इसमें क्या होता है, इसमें हमें रॉन्ग सिग्नल भी देखने के लिए मिलते हैं जो कि हमारा लॉसेस करवाते हैं, ठीक है। तो जैसे कि गाइस रॉन्ग सिग्नल क्या होता है आपको ये समझना है यहाँ पे। तो it's gives wrong signal in each time frame but in lower time frame you can find it easily. तो गाइस रॉन्ग सिग्नल क्या होता है, ये हर टाइम फ्रेम में देता है, बट अगर आप लोअर टाइम फ्रेम में जितने जाते रहेंगे वहाँ पे आपको उतने ही रॉन्ग सिग्नल देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखें तो हमने इस कैंडल पे सपोज एंट्री ली, ओके, मान लेते हैं गाइस इस कैंडल पे हमने एंट्री ले ली। ओके, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये ग्रीन कैंडल ऊपर क्लोज हो गई, हम तो पुट साइड की तरफ जा रहे थे, डाउन साइड की तरफ हमने ट्रेड लिया, तो हम कब तक रहेंगे, जब तक ग्रीन कैंडल ऊपर की तरफ क्लोज नहीं हो जाती बुलिश कैंडल। तो आप देखेंगे इसके ऊपर ये कैंडल क्लोज हो गई, तो मतलब ये क्या हो गया, हमारा एग्जिट सिग्नल हो गया, ठीक है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, आप यहाँ देखेंगे तो फिर से कैंडल ऊपर क्लोज हुई, तो ये क्या हो गया, हमारा एग्जिट सिग्नल टू हो गया। हम यहाँ पे भी निकल सकते हैं, यहाँ पे भी निकल सकते हैं। आगे बढ़े दोस्तों तो ये तीसरी कैंडल ऊपर क्लोज हो गई इस moving average के, तो मतलब प्राइस एक्शन ऊपर की तरफ जा सकता है। मार्केट यही बता रहा है ना कि प्राइसएक्शन ऊपर की तरफ मूव हो सकता है अब। तो गाइस यहाँ पे अगर आप देखेंगे एग्जिट सिग्नल थ्री, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक और कैंडल क्लोज हुई है, जिसके बाद एग्जिट नंबर फोर हमें दिखा रहा है, ठीक है। बट गाइस यहाँ पे अगर हम निकलेंगे, सपोज आपने यहाँ पे एंट्री ली, फिर यहाँ पे निकल गया, क्या फिर दोबारा से यहाँ पे एंट्री लोगे, फिर यहाँ निकलोगे, ठीक है, फिर यहाँ एंट्री लोगे दोबारा से, फिर यहाँ पर आप निकलोगे, फिर यहाँ एंट्री लोगे इस कैंडल पे और यहाँ पे फिर आप निकलोगे, ठीक है। तो ऐसे क्या आप अच्छा ट्रेड कर पाओगे? कभी नहीं कर पाओगे। तो ये क्या दे रहा है दोस्तों, बेसिकली ये है एक रॉन्ग सिग्नल दे रहा है, ठीक है, रॉन्ग सिग्नल देख रहा है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, देखिए इस कैंडल पे भी इसने एंट्री के लिए भी दोस्तों यहाँ पे भी एक रॉन्ग सिग्नल दिया था, और उसके बाद ये कैंडल ग्रीन वाली कैंडल अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये इस कैंडल के ऊपर क्लोज हो गई, मतलब यहाँ पे क्या बनाया इसने, अगर आप देखें दोस्तों तो ये है बुलिश एनगल्फ। अगर आपने गाइस हमारी लास्ट कैंडल स्टिक पैटर्न की वीडियो नहीं देखी है तो आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा। अगर आपको कैंडल्स के बारे में नहीं पता है तो जाकर गाइस उसमें देख ली। तो बुलिश एंगल्फ की कैंडल बनाई है, बट उसके बाद नेक्स्ट कैंडल क्या हो गई, नीचे क्लोज हो गई, ठीक है। तो हमें पता कैसे चलेगा इस ये सिग्नल कौन सी कैंडल, ये कैंडल पे एंट्री लेनी थी या फिर ये कैंडल पे एंट्री लेनी थी, ठीक है, या ये भी कैंडल गलत है, किसी और कैंडल पे एंट्री लेनी थी। तो ये कैसे पता चलेगा, हम रॉन्ग सिग्नल कैसे हटा सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं गाइस और देखेंगे इनको। ये देखिए यहाँ पे H D F C bank guys, यहाँ पे अगर आप देखेंगे H D F C bank में तो एक एंट्री आपको यहाँ मिल रही है इस कैंडल पे, उसके बाद एक एंट्री यहाँ मिल रही है, ठीक है। यहाँ पे ये कैंडल क्लोज हुई है इस ई एम ए के ऊपर और यहाँ पे फिर से ये कैंडल क्लोज हुई है ई एम ए के ऊपर। यहाँ पे गाइस हमें एग्जिट का सिग्नल मिल गया, उसके बाद एक एग्जिट का सिग्नल मिला हमें यहाँ पे। इन दोनों में से कौन सा सिग्नल करेक्ट है हमें कैसे पता चलेगा, ठीक है, या फिर कंटिन्यू हम कैसे यहाँ से लेके यहाँ तक का पूरा ट्रेड कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, तो ये हमें कैसे पता चलेगा। तो गाइस ये हमें पता चलेगा इसके नेक्स्ट टॉपिक से, जो कि है हमारा ignore wrong signal using cross over method guys. तो क्रॉस ओवर के मेथड के थ्रू हम यहाँ पर जो रॉन्ग सिग्नल हमें मिल रहे हैं उनको हम हटा सकते हैं, या फिर एक कॉन्टीन्यूसली बड़े ट्रेड में बैठे रह सकते हैं गाइस, या फिर अपनी गलत एंट्री होने से बचा सकते हैं, ठीक है। तो क्रॉस ओवर मेथड क्या होता है, we can ignore wrong signal by using moving average cross over method, ठीक है। ध्यान से देखिए, moving average cross over method. In this method we use multiple moving average combination. तो हम इसमें क्या करते हैं दोस्तों, मल्टीपल moving average का कॉम्बिनेशन लेके चलते हैं, ठीक है। Most of the trader and investor use triple M A combination. Triple M A combination क्या होता है ये हम अभी आगे देखेंगे। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखें, ठीक है, तो हमें रॉन्ग सिग्नल कैसे इग्नोर करना है, तो बेसिकली गाइस कुछ ऐसा दिखता है मल्टीपल moving average कॉम्बिनेशन। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे एम ए फाइव हमने मार्क किया हुआ है, ठीक है, ये एम ए फाइव हो गया, एम ए नाइन हो गया और एम ए थर्टीन, ठीक है। तो यहाँ पे तीन हमने simple moving average लगा रखे हैं, तो इनको बोलते हैं दोस्तों हम क्रॉस ओवर मेथड, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे, ठीक है, तो तीनों, तीनों moving average, जैसे एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, तीन moving average हो गए। कोई कैंडल ने गाइस इन तीनों को यहाँ पे ब्रेक किया, तो ये हो गया bullish cross over method, bullish cross over कहलाएगा ये, ठीक है, ये कहलाएगा बुलिश क्रॉस ओवर, ठीक है। ऐसे ही गाइस यहाँ पे इनकेस तीन हमारे moving average लगे हुए हैं, ठीक है, ये तीन moving average लगे हुए हैं, इसके नीचे किसी कैंडल ने क्लोजिंग दे दिया, तो ये क्या कहलाएगा, bearish cross over, bearish cross over method. तो गाइस ऐसे हम इसका यूज़ कर सकते हैं अपनी ट्रेडिंग के लिए। अब ये हमारी ट्रेडिंग में हेल्प कैसे करता है, ठीक है, अगर हम मल्टीपल कॉम्बिनेशन यूज़ करेंगे तो ये चीज़ हेल्प कैसे करेगी, तो ये हम देखते हैं। तो चलिए गाइस ये इसी चार्ट में आ जाते हैं जो कि चार्ट अभी हम पीछे डिस्कस कर रहे थे, ये वाला, ठीक है, जिसमें सिंपल एक ही moving average लगा हुआ है। अभी हमने क्या करा है, क्रॉस ओवर मेथड के थ्रू देखेंगे यहाँ पे कैसे हमारी हेल्प कर सकता है। गाइस वही चार्ट है ये, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आप देखिए, देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे बेसिकली मार्केट ने हमें ट्रैप किया, ठीक है। एक बार हम यहाँ पे ट्रैप हो गए, अगर आप देखोगे यहाँ पर एंट्री दी थी इसने, बट यहाँ पे ट्रैप करके उसके बाद दोस्तों ये एक कैंडल है, ये हमने एंट्री की कैंडल लिखी हुई है, बट एग्जैक्टली ये कैंडल नहीं लेके, ठीक है, हमें कैंडल कौन सी लेनी है अब, जो कि इस तीनों moving average को ब्रेक डाउन करे। अगर हम पुट साइड में जा रहे हैं तो तीनों कैंडल्स को, सॉरी, तो तीनों moving average को ब्रेक डाउन करे, ठीक है, ये उसके नीचे क्लोजिंग थी। तो अगर आप ये कैंडल देखेंगे तो इस कैंडल ने इन तीनों moving average के नीचे क्लोजिंग दी है, ठीक है। तो ये हमें डाउन साइड की एंट्री की कैंडल है गाइस, ये हमें डाउन साइड का ट्रेड बता रहा है। तो इसके हाई का ऐसे लगा के हम पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर लेंगे। अब आप देखिए जो भी गाइस हमें रॉन्ग सिग्नल मिल रहे थे, वहाँ पर आपने क्या देखा था, ये ग्रीन कैंडल्स हमें बता रही थी कि एग्जिट कर लो, बट यहाँ पे ये कैसा काम कर रही है, एज अ रिजेक्शन का काम कर रही हैं, ठीक है, एज अ रिजेक्शन का काम कर रही है। देखिए यहाँ पे हमें क्या सिग्नल दिया, इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं दिया, ठीक है, थर्टीन moving average के ऊपर कैंडल क्लोज नहीं हुई है, तो हमें नहीं निकलना है। हम इसके थ्रू जिसने भी एंट्री नहीं ली है तो यहाँ पे हमारी एंट्री बन सकती है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद हम नीचे आ गए, यहाँ पे एक बार देखिए फिर से मार्केट ऊपर गया बट क्लोजिंग नहीं दिया यहाँ पे, ठीक है। क्लोजिंग होना बहुत ज़रूरी है, ये ध्यान रखेंगे, इन moving average के ऊपर क्लोज होनी चाहिए कैंडल, बट यहाँ पे देखो ये क्लोज नहीं हुई है, तो यहाँ पे इसने हमें एग्जिट करने के बजाय एक और एंट्री दे दी। हम यहाँ पे एक और एंट्री ले सकते थे, ठीक है। उसके बाद फिर से नीचे आ गए गाइस यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए फिर से एक कौन सी कैंडल है, ग्रीन कैंडल है, जो कि एक इंडिसाइसिव कैंडल के पैटर्न की तरह बनी हुई है। बट अगर आप देखेंगे इसकी क्लोजिंग भी इन तीनों moving average के ऊपर हुई ही नहीं है क्लोज। तो यहाँ पे क्या है गाइस, ये एग्जिट करने की बजाय इसने हमें एक और एंट्री का सिग्नल दे दिया, ठीक है। इसी के हाई के ऐसे ला के हम एंट्री ले सकते हैं पुट साइड की। अब देखिए यहाँ पे फिर से एक ग्रीन कैंडल बनी। अगर आप देखें दोस्तों तो ये नीचे से जो पहली वाली है, ठीक है, ये है हमारा फाइव एम ए, ठीक है, जो कि हम सिंगल moving average डिस्कस कर रहे थे गाइस। ये है गाइस हमारा simple moving average फाइव, ठीक है, फाइव moving average फाइव डेज का। तो दोस्तों यहाँ पे ये हमें कौन सी कैंडल पे निकलने के लिए बता रहा है, ये देखिए इस कैंडल पे निकलने के लिए बता रहा है, लेकिन हमने कॉम्बिनेशन यूज़ कर लिया है फाइव के साथ नाइन और थर्टीन का। तो अभी क्या हमें निकलने के लिए बता रहा है ये, ये देखो यहाँ पे क्या क्लोज हुआ है, इसके ऊपर कैंडल क्लोज हुई है कोई नहीं हुई, कोई भी कैंडल क्लोज। तो हमें क्या करना है, एग्जिट करने के बजाय यहाँ पे हम और क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, या फिर अगर आपने एंट्री नहीं ली है तो आप एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। तो देखा आपने कैसे ये मल्टीपल moving average गाइस हमारी हेल्प कर रहे हैं रॉन्ग सिग्नल से बचने के लिए और एक नई एंट्री दिलाने के लिए। अब गाइस हमें निकलना कहाँ पे है, ये देखिए ये कैंडल देखिए अब आप, ये सिंगल कैंडल इन तीनों moving average के ऊपर क्लोजिंग दे दिया है, तो ये हमारा करेक्ट एग्जिट का सिग्नल है। हमें यहाँ पे क्या करना है, एग्जिट कर देना है, ठीक है। अब हमें एंट्री नहीं लेनी है पुट साइड की। तो गाइस ऐसे करके हम क्या कर सकते हैं, अपने रॉन्ग सिग्नल को एक राइट अपॉर्चुनिटी में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली गाइस ये चीज़ हो गई। आगे हम देखेंगे नेक्स्ट एग्जाम्पल में। तो गाइस ये हमारा H D F C bank का एग्जाम्पल है, इसको भी हमने पीछे डिस्कस किया था। तो यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे दोस्तों, अगर अब हम इस कैंडल पे एंट्री ले रहे हैं, ठीक है, तो हो सकता है दोस्तों मार्केट जैसे यहाँ से नीचे आया था तो पूरा नीचे आ जाता, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, एक एंट्री हमारी ये हो गई, एक एंट्री गाइस हमारी ये हो गई। अगर आप देखेंगे इस कैंडल को, तो इस कैंडल ने दोस्तों इन तीनों moving average के ऊपर क्लोजिंग दिया है, ठीक है। इसको थोड़ा सा जूम करके दिखाएंगे आपको।
ये देखिए गाइस, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इस कैंडल ने इन तीनों moving average के ऊपर क्लोजिंग दिया है और उसके बाद गाइस यहाँ पे कोई भी कैंडल नहीं आई है। अगर इसके ऐसा, इसके लो का ऐसे ला के हम कॉल साइड का ट्रेड लेते हैं तो यहाँ पे देखिए ये कैंडल, अगर आप ये देखेंगे दोस्तों, अब जो ऊपर वाली है, ठीक है, ये क्या है हमारा सिंपल फाइव एम ए है, ठीक है, सिंपल फाइव moving average है। तो यहाँ पे ये हमें एग्जिट के लिए बोल रहा है, ठीक है, लेकिन because of cross over method, ठीक है, हमारे पास मल्टीपल moving average हैं तो इनके उनके थ्रू देखिएगा इसे क्या कर रहा है, एज अ सपोर्ट का वर्क कर रहा है, ठीक है, एज अ सपोर्ट का वर्क कर रहा है गाइस। तो एक और टर्म ध्यान रखिए, एक तो moving average हमें ट्रेंड बताता है, ठीक है, ट्रेंड बताता है, एंट्री एग्जिट बताता है कि एंट्री कहाँ लेनी है और एग्जिट कहाँ करना है। इसके साथ साथ गाइस सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का भी वर्क करता है यही। तो ये तीन चीज़ें बताता है, ट्रेंड बताता है, एंट्री एग्जिट बताता है और सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताता है गाइस, ठीक है। तो ये तीनों पॉइंट किसने सीखे होंगे आज, किसको सीखने मिले होंगे, जो कि गाइस वीडियो पूरी देखते हैं शुरू से लेकर एंड तक। अगर आपने छोड़ दिए वीडियो तो डेफिनेटली उनको ये तीन पॉइंट गाइस हम चाहते तो इसको शुरू में भी डाल सकते थे, बट हमने यहाँ पर डिस्कस किया, ठीक है, जिससे आप पूरा ये हमारा लेक्चर को समझ सके, ठीक है। तो तीन चीज़ें बताता है, ट्रेंड बताता है, एंट्री एग्जिट बताता है और सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की तरह भी हमारे मार्केट में वर्क करता है। तो यहाँ पे देखिए तो सपोर्ट वर्क करा और मार्केट ऊपर चला गया, ठीक है। तो अभी इसको जूम आउट करेंगे और देखेंगे गाइस यहाँ पे ये इसने कब हमें निकलने के लिए बोला। तो देखिए हमने यहाँ पे कहाँ पे बाय किया, अगर आप यहाँ पे प्राइस देखेंगे तो ऑलमोस्ट दोस्तों फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास है, फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास प्राइस है, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक आप देखिए मार्केट ने क्लोजिंग ही नहीं दिया इन तीनों moving average के नीचे। यहाँ पे क्लोजिंग कहाँ मिली है हमें, अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट गाइस क्लोजिंग मिली है ऑलमोस्ट इस कैंडल पे, ठीक है। तो अगर आप ये प्राइस देखेंगे तो ऑलमोस्ट गाइस यहाँ पे सिक्सटीन हंड्रेड थर्टीन का प्राइस है, ठीक है, सिक्सटीन हंड्रेड थर्टीन का प्राइस। तो ऑलमोस्ट कितने पॉइंट मिल गए हमें, तो लगभग वन हंड्रेड थर्टीन पॉइंट हमने यहाँ पर गेन किए दोस्तों। तो ऐसे करके गाइस आप यहाँ पे ट्रेडिंग अपनी कर सकते हैं या फिर इन्वेस्टिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस ऐसे करके आप अपने रॉन्ग सिग्नल को इग्नोर कर सकते हो और यहाँ पे आप अपॉर्चुनिटी बना सकते हो कि जिसने यहाँ पे एंट्री नहीं ली तो ये गाइस कौन सी एंट्री बन गई हमारी, एंट्री बन गई थर्ड, ठीक है। निकलना कब है, जब इन तीनों moving average के नीचे कैंडल क्लोज हो जाएगी तब हम एग्जिट करेंगे बुलिश के ट्रेड में, ठीक है। एंट्री कब करेंगे, जब इन तीनों moving average के अबव ऊपर की तरफ कैंडल क्लोज होगी तब हम एंट्री करेंगे। ऐसे ही दोस्तों डाउन ट्रेंड में क्या करना है हमें, ठीक है, एक बार रिवाइज कर लेते हैं वापस। डाउन ट्रेंड में क्या करना है, अगर कैंडल इन तीनों moving average के नीचे क्लोजिंग दे रही है तो हमारी एंट्री बनेगी, और अगर कैंडल ऊपर की तरफ क्लोजिंग दे रही है इन तीनों moving average के गाइस तो हमारी एग्जिट की एंट्री बनेगी, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे आपको ध्यान रखना है गाइस। और एक चीज़ और आप ध्यान रख लीजिए कि मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में है, ठीक है, मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में है तो दोस्तों तीन moving average ऐसे हमने लगा रखे हैं, M A five, ये चीज़ भी ध्यान से समझ लीजिए, M A nine and M A thirteen, ये तीन लगा रखे हैं। तो अगर डाउन ट्रेंड में हम चल रहे हैं तो दोस्तों जो हायर नंबर वाला moving average होगा ये सबसे ऊपर होगा, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए ये जो पर्पल वाली ट्रेंड लाइन है, पर्पल वाली लाइन आ रही है, ये एम ए थर्टीन है, ठीक है ना। और जो सबसे छोटा वाला moving average होगा वो सबसे डाउन साइड में होगा, डाउन ट्रेंड के अंदर। और अगर हम बात करेंगे अप ट्रेंड की, ठीक है, तो अगर हम बात करें दोस्तों अप ट्रेंड की, तो अप ट्रेंड में क्या होगा, यहाँ पे भी तीन moving average है, M A thirteen, M A nine and M A five, तीन है। तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, अब ये थर्टीन वाला जो है ये बॉटम पे आ जाएगा और ये क्या करेगा, एज अ सपोर्ट का वर्क करेगा हमारे मार्केट के अंदर, ठीक है। और दोस्तों ये फाइव एम ए कहाँ चला जाएगा, ऊपर की तरफ, ये देखो आप ऊपर की तरफ आएगा, और जो बीच वाला है वो कहाँ रहेगा, सेंटर में रहेगा हमेशा, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है गाइस। आगे बढ़ेंगे तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें क्या है आपको ध्यान रखना है। गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये देखो यहाँ पे जिगजैग जिगजैग हो रहा है ई एम ए का। तो कभी भी ऐसा चार्ट अगर आपको दिखता है तो आपको एंट्री नहीं लेनी है, ठीक है, आपको वेट करना है। ऐसे चार्ट को आपको क्या करना है, इग्नोर करना है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट गाइस ये चीज़ आप और समझ लीजिए, important point, the longer the longer the period for the moving average the greater the lag, ठीक है। जितना दूर का गाइस आप लेंगे, जैसे 200 डे का हमने एम ए ले लिया, 200 डे का एम ए ले लिया, तो वो उतना ही स्लो चलेगा, ठीक है, स्लो चलेगा, ठीक है। स्लो आपको सिग्नल देगा किसकी, एंट्री का या फिर एग्जिट का सिग्नल आपको बहुत लेट मिलेगा। लेकिन जितना ये छोटा होगा, ठीक है, मान लो सपोज 50 डे का है moving average, तो ये क्या करेगा, इसके कंपैरिजन में 200 डे के moving average के कंपैरिजन में 50 डेज का moving average हमें अर्ली एंट्री एग्जिट देता है, ठीक है, अर्ली एंट्री देगा और अर्ली एग्जिट देगा, ठीक है। तो ये पॉइंट को ध्यान से समझ लीजिएगा। Investor and trader mostly use 50 days and 200 days moving average because they consider it important trading signal. तो गाइस अगर हम देखें मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा स्कोप दिखता है, बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करते हुए दिखते हैं, क्योंकि इसको गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सिग्नल मानते हैं, ठीक है, ट्रेडिंग या फिर इन्वेस्टिंग के लिए। अगर आप देखेंगे गाइस तो दोस्तों डेली के भी हम जब बात करते हैं तो हम 50 डेज़ का moving average या फिर ई एम ए यूज़ करते हैं। तो गाइस यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहता है 50 डे का moving average, ठीक है, या फिर 200 डे का moving average. तो गाइस यहाँ पे अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है लॉन्ग टर्म, ठीक है, तो आप 50 डे एम ए या फिर 2 डे टू हंड्रेड डेज़ का एम ए आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और आगे का देखेंगे shorter moving average are typically use for short term. तो गाइस अगर आप फाइव एम ए यूज़ कर रहे हैं तो मतलब आप फाइव मिनट के लिए स्कैल्पिंग कर रहे हैं, ठीक है, या फिर गाइस आप फिफ्टीन मिनट में ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है, तो आप फाइव एम ए यूज़ कर सकते हैं, ओके। एंड अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए किसी स्टॉक वगैरह में अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आप फिफ्टी एम ए ले सकते हैं, ठीक है, फिफ्टी एम ए ले लिया आपने, ओके। एंड इसका टाइम फ्रेम हो सकता है डेली या फिर वीकली भी हो सकता है, तो इसके अकॉर्डिंग आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको इस लाइन से क्या समझना है दोस्तों, अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हैं, ठीक है, अगर आप इंट्राडे ट्रेड कर रहे हैं तो आपको लोअर लेना है, ठीक है, लोअर एम ए लेना है, जैसे फाइव हो गया, ठीक है, फाइव आप ले सकते हो, ठीक है, इंट्राडे के पर्पज़ के लिए। और अगर आपको इसको क्रॉस ओवर चाहिए तो फाइव, नाइन और थर्टीन तीनों ले सकते हो, ठीक है। तो ये इंट्राडे पर्पज़ से हो गया गाइस, तो ऐसे करके आप इनको यूज़ कर सकते हो अपनी इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए, ठीक है। तो ओवरऑल गाइस यहाँ पर ये अपना आज का लेक्चर कंप्लीट होता है। We hope आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर हम देखें गाइस इसको थोड़ा एग्जाम्पल समझने की कोशिश करें अगर इसके, तो यहाँ पर थोड़ा एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो गाइस अगर एक्सिस बैंक है, सपोज आपको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट करना है गाइस यहाँ पे, तो हम चलेंगे वीकली टाइम फ्रेम है गाइस, ठीक है, वीकली टाइम फ्रेम है, और हम चलते हैं ऑलमोस्ट टू ट्वेंटी में, टू ट्वेंटी का जो कोविड का फॉल आया था उसके बाद चलते हैं। तो गाइस अगर आप देखें यहाँ पे तो हमने फाइव, नाइन और थर्टीन का moving average लगा रखा है। तो अगर हम देखें यहाँ पे तो एंट्री देखिए कहीं पर भी क्लोजिंग अगर हम देखें तो दोस्तों ये कैंडल है जिसने हमें यहाँ पर एंट्री दी थी, ठीक है। अगर आप देखेंगे ये एक हैमर की कैंडल है जो इन तीनों moving average के ऊपर क्लोजिंग हुई थी, तो ये कैंडल हमारी बन गई एंट्री की कैंडल। अगर हमने यहाँ पर एंट्री ली होती इसके ऐसे लगा के, तो आप देखिए मार्केट इसके नीचे यहाँ पर आया, ठीक है, यहाँ पे क्लोजिंग दे दिया, तो हमें यहाँ पे एग्जिट करना ही है। ये रूल समझ लीजिए दोस्तों, ठीक है। आपने हमने यहाँ पर एंट्री ली सपोज इस कैंडल पे, बट कुछ ही टाइम बाद दोस्तों इस कैंडल ने इन तीनों moving average के नीचे क्लोजिंग दे दी, तो हमें एग्जिट करना है। इस रूल को आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है। भले ही आपने एंट्री दी और नेक्स्ट ही कैंडल में कैंडल इन तीनों moving average के नीचे क्लोज हो जाएगा, आपको निकलना है, बस सिंपल ये आपको फॉलो करना है, ओके। अब गाइस यहाँ से निकल गए, फिर से दोबारा से इस कैंडल ने हमें एंट्री दी, तो हम यहाँ पर एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। तीनों moving average के ऊपर गाइस कैंडल ने क्लोजिंग दिया है। अब आप देखो यहाँ से जो आपने ट्रेड पकड़ा पूरा, तो सीधा आपको कहाँ पर जाके एग्जिट हुआ, इस कैंडल के ऊपर एग्जिट हुआ जाके, ठीक है। तो यहाँ पे आपने जो ट्रेड लिया ऑलमोस्ट 475 पे लिया, और यहाँ पे जो आपने एग्जिट मारा है तो ऑलमोस्ट मारा है गाइस 700 पे। तो कितने पॉइंट होगा गाइस यहाँ पे, 225 पॉइंट का आपने यहाँ पे ट्रेड किया, ठीक है। या फिर अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया है दोस्तों तो आप यहाँ पे निकल सकते हैं। तो गाइस ये हमारा आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट है वीकली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग। अगर आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना है दोस्तों तो इन्वेस्टमेंट के लिए आपको एंट्री कहाँ पर मिली, अगर आप देखेंगे गाइस ये टोटल तो आप यहाँ पे देखेंगे जिगजैग जिगजैग वाली फॉर्मेशन है, छोड़ देंगे। अब गाइस हमें वेट करना है। आप देखो यहाँ पे ऑलमोस्ट इस कैंडल ने एंट्री दी आपको, ठीक है, इस कैंडल ने एंट्री दी। अब आप देखो कहीं पर भी इन तीनों moving average के नीचे कैंडल क्लोज नहीं हुई है। यहाँ पे कहाँ पे क्लोज हुई, सीधी क्लोज हुई गाइस ये कैंडल नीचे, ठीक है। तो आपने एंट्री ली ऑलमोस्ट 400 के प्राइस पे, एग्जिट मारा गाइस यहाँ पे 550 के प्राइस पे, तो मतलब 150 पॉइंट आपने यहाँ पे कर लिए अर्न, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दोबारा से ये कैंडल ने एंट्री दी आपको, इस कैंडल ने एंट्री दी और इसके अकॉर्डिंग गाइस अगर आप देखेंगे फिर से मार्केट ऊपर की तरफ चलता रहा, ठीक है। ऑलमोस्ट यहाँ पे इस कैंडल ने यहाँ पे एग्जिट दिया है आपको, ओके ऑलमोस्ट। तो ये है हमारा 700, तो यहाँ पर आपको एंट्री मिली 600, तो यहाँ पर आपने फिर से 100 पॉइंट अर्न कर लिए, ठीक है। अब गाइस आपको सपोज आईसीआईसीआई बैंक ही है और आपको इसमें ट्रेड चाहिए इंट्राडे के लिए, तो आप इसमें ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट कर पाओगे। देखो गाइस यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अभी प्रेजेंट में आईसीआईसीआई बैंक अगर हम देखें 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, तो ये कैंडल आपकी क्लोजिंग है तीनों moving average के ऊपर, तो ये इसका एसएल लगा के आपकी एंट्री बन गई यहाँ पे। अब आप इसको कब तक होल्ड कर सकते हो, जब तक ये कैंडल इन तीनों moving average के डाउन साइड में क्लोजिंग नहीं देती तब तक आप इसको होल्ड कर सकते हो, ठीक है। ये क्या दे रहा है गाइस, इसने बाइंग सिग्नल दिया है, यहाँ पे बाइंग करने का सिग्नल दिया। अब इसको कंटिन्यू कर सकते हैं जबकि जब तक कि कैंडल इन तीनों moving average के नीचे क्लोजिंग नहीं देती है, तब आपको एग्जिट करना है, ठीक है गाइस। तो ये हमारा इंट्राडे का ट्रेड का सिनेरियो हो गया। यहाँ पे अगर आप देखें गाइस यहाँ पे अपने लास्ट सेशन में, ठीक है, तो गाइस ये इंट्राडे का चार्ट है, ठीक है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट है आईसीआईसीआई बैंक का। तो अगर हम लास्ट सेशन देखें यहाँ पे, ये 13 है, ठीक है, लास्ट सेशन अपना, आपको एंट्री कहाँ मिली, अगर आप देखें दोस्तों लास्ट सेशन में यहाँ पर अपनी मार्केट अपना मार्केट ओपन हुआ है। पहली ही कैंडल अगर आप देखेंगे इसकी तो इसके ऊपर जाके क्लोजिंग दे दी थी। तो अगर इसी के लो का ऐसे लगा के बाइंग कर ली जाती दोस्तों, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ मार्केट आया और नेक्स्ट कैंडल में फॉलोअप आया ही नहीं, सीधा कैंडल ऊपर की तरफ वापस चली गई। और देखो मार्केट कहाँ तक गया है दोबारा, यहाँ से 874। आपने एंट्री कहाँ पे ली गाइस, ऑलमोस्ट इस कैंडल के बाद ही एंट्री लेंगे क्लोजिंग पे, तो एंट्री कहाँ पे ली 863। तो मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक आपने 11 पॉइंट अर्न कर लिए, ठीक है। अब आप गाइस यहाँ पे कैश में खेल रहे थे या फिर गाइस ऑप्शन बाय कर रखा था आपने या फिर फ्यूचर बाय कर रखा था, वो आपको पता है, ठीक है।
तो गाइस यहाँ पे अपने लॉट के हिसाब से आपके ज़्यादा प्रॉफिट हो सकते हैं। तो ये सिंपल ट्रेडिंग की स्ट्रैटेजी है दोस्तों, बहुत ही सिंपल ज़्यादा, इसमें कुछ और नहीं है। इसके साथ आप बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हो, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। बट अगर आपको simple moving average के अकॉर्डिंग ट्रेडिंग करनी है तो आप सिंपल गाइस अगर मार्केट के अंदर नए हो, सिंपल इस टेक्निक के अकॉर्डिंग आप ट्रेडिंग कर सकते हो। डेफिनेटली गाइस और भी चीज़ें हमें यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी और भी चीज़ों की, ठीक है। बट यहाँ पे simple moving average के थ्रू आपको ऐसे ट्रेडिंग करनी है, ठीक है। और आपने क्या देखा, simple moving average होता क्या है गाइस, सारे कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। आपको सारे कॉन्सेप्ट पता होने चाहिए, तभी आप यहाँ पे स्टॉक मार्केट में टिक पाओगे, ठीक है। तो आज आपने सीखा गाइस यहाँ पे moving average के बारे में, ठीक है। मूविंग एवरेज क्या होता है, तो आज आपने ये सीखा। तो दोस्तों अगर आपको हमारे इस कोर्स का पीडीएफ चाहिए तो आपको क्या करना है, हमारे चैनल पे जाना है और ज्वाइन बटन है गाइस यहाँ पे कोर्स पीडीएफ लिखा है, ठीक है। कोर्स पीडीएफ को ज्वाइन करके आपको हमारे चैनल में मेंबरशिप ले लेनी है, ठीक है। तो गाइस जब आप मेंबरशिप लेंगे तो उसके बाद हमारे एक महीने तक जितने भी लेक्चर होंगे तो उन सब लेक्चर का आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। तो ओवरऑल दोस्तों अपना यहाँ पे लेक्चर कंप्लीट होता है, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम and thank you for watching guys, thank you.